हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Unacademy पे। मैं Deepak Kumar Singh. So my dear future IAS officers, today we are going to discuss the two like uh, relations that was uh, developed during the time of the colonial India by the British. One with the Tibet and the second one with the Burma. ठीक है, जिसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट आपके अभी प्रेजेंट सोसाइटी पे भी, प्रेजेंट मतलब जो टाइम पीरियड है उसमें देखने को मिलता है। हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए हिस्ट्री का ये पार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। तो आज हम इन चीज़ों पे डिस्कस करेंगे, आपके साथ डिस्कस करेंगे, ठीक है, और डिटेल में बात भी करेंगे। तो गुड आफ्टरनून वंस अगेन। तो बाकी बच्चे जुड़ जाते हैं, तब तक हम लोग कुछ बेसिक चीज़ें देख लेते हैं। तो देखेंगे बच्चों यहाँ पे सबसे पहले Unacademy पे आपको बाइलिंगुअल बैचेस जो हैं वो भी अवेलेबल होते हैं, हिंदी और इंग्लिश में सेपरेट बैच भी आपको अवेलेबल होते हैं। अगर आप सब्सक्राइब करो Unacademy कोर्सेज को तो आपको भी तीन मंथ का एक्सटेंशन भी आपको मिल रहा है। आपको मालूम है तीन महीने एक्सटेंशन आपको मिलेगा, तो आपके मेंस के पेपर में काफ़ी बेनिफिट होगा अगर आप वन ईयर का प्लान प्लान लेते हैं तब भी। लेकिन अगर आप केवल UPSC CSE 2023 के लिए तैयार करते हो तो इससे बेस्ट प्लान कोई नहीं हो सकता। ये नाइन मंथ का प्लान है जो कि अक्टूबर 24 तक वैलिड होगा एक्सटेंशन के साथ में। तो यहाँ पे आपको एक बेनिफिट आपको अवेलेबल होता है। Don't let CSAT block your selection, तो सीसैट की तैयारी भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसके अलावा UPSC CSE जो सिविल सर्विस चैंपियनशिप है वो भी वापस आ गया है, जहां पे 60 मिनट में आपको 50 क्वेश्चन करने होंगे और आपको बहुत ही अच्छा प्राइज 40 करोड़ के पूल से आपको मिलेगा। उसके अलावा टॉप फाइव रैंकर्स को बहुत ही लाइक प्राइजेस के साथ में एक्सक्लूसिव मीट मिलेगी विद the great, ठीक है, आईएएस ऑफिसर्स, ठीक है, उनके साथ में मिलने का मौका मिलेगा। तो ये भी आप यहाँ पे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और ये इसकी लिंक जो है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल हो जाएगी। Nothing can stop you from chasing your UPSC dream, ठीक है, आपकी यूपीएससी की तैयारी के दौरान आपको कोई स्टॉप नहीं कर सकता। मतलब बहुत से बच्चों की प्रॉब्लम होती है कि भाई एक साथ इतना पे कैसे करें, तो घबराइए मत, एक साथ पे नहीं करना है, आपको ईएमआई ऑप्शन दिया जाता है, आप इजी मंथली इंस्टॉलमेंट में भी पे कर सकते हैं। आप सभी इस बार का कॉम्बैट जो है इस बार सैटरडे को है, मतलब परसों, क्लियर है, इस बार संडे को नहीं है, सैटरडे को है। तो सुबह 11 बजे आप इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। ये current affair special ultra combat है, आप सब इसमें पार्टिसिपेट करें, इससे आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी हो रही है। मुझसे जुड़ने के लिए और पीडीएफ लेने के लिए आप ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा DEEPAK1 UPSC, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जी। आवाज आ रही है? सब कुछ क्लियर है? बता दें एक बार, बता दे तो उस जुनून के साथ में, उस शिद्दत के साथ में टॉपिक को स्टार्ट किया जाए, अगर किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है तो। जी चलिए, बहुत अच्छी बात है। My dear future IAS officer, हम लोग इसमें बात कर रहे हैं relations of the British India with neighbouring countries. आज वर्तमान में अगर भारत में पड़ोसी देशों की बात करें तो आपको पाकिस्तान भी मिलेगा, जो उस समय नहीं था क्योंकि उस समय भारत का हिस्सा तो उस समय जो पड़ोसी देश था हमारा सबसे करीब, अगर आप देखेंगे पश्चिम में तो ईरान था और एक अफगानिस्तान था, उसके अलावा एक तिब्बत का क्षेत्र था, नेपाल था, और उसके अलावा भूटान, और भूटान के बाद में फिर आप देखेंगे तो आपको एक और क्षेत्र देखने को मिलेगा, वो है burma, मतलब myanmar. इस प्रकार से इन देशों से घिरा हुआ भारत था। उस समय बांग्लादेश हुआ नहीं करता था। ये तो सब ब्रिटिश की कहानी है, इसकी दौर में हम देखेंगे किस प्रकार से इस सोने की चिड़िया कहे जाने वाले भारत को कई पार्टों में ये बांट देंगे, ठीक है। तो इसकी कहानी है इस सेशन में, इस पूरे मतलब सॉरी इस पूरे सीरीज में आपको देखने को मिलेगी। मेरी एक कोशिश रही है कि आपको ये सीरीज पढ़ाते समय आपको कनेक्ट करता चलूं, मतलब आप ये केवल पढ़ो नहीं कि पेपर निकालना है, आप समझो एक बार कि ब्रिटिश कॉलोनियल पीरियड में उनकी आइडियोलॉजी, विचारधाराएं क्या थी, हमारे इंडियंस उस समय किस प्रकार से विरोध कर रहे थे, आखिर वो कौन सी चीजें थी जो ब्रिटिश ने गलत की और हमारी साइड से भी गलत हुई हैं, वो कौन सी चीजें हैं जिनको सुधारा जा सकता है। क्योंकि इतिहास पढ़ने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि ये आपके अंदर लाती है लीडरशिप, ठीक है। लीडरशिप अगर आपके अंदर आती है तो आगे आने वाले क्षेत्र में, क्योंकि आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, जिसके भी, जिस किसी भी डिपार्टमेंट में आपकी पोस्टिंग होगी वहां पे आपकी पोस्टिंग एक हायर लेवल पे होगी, जहां पे आपको अपने अंडर में बहुत से लोगों को लीडरशिप तो आपको प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो लीडरशिप आपके अंदर होगी तो हमारे नेशन का, हमारा नेशन स्ट्रांग होगा। तो नेशन बिल्डिंग की एक सीरीज है जिसे हम परंपरा के रूप में निभाएंगे और आपको समझाएंगे कि आखिर हुआ क्या था। सबसे पहले हम बात करेंगे burma की। burma मतलब वर्तमान में उसे ना जाना जाता है myanmar के नाम से। अगर आप सबने देखा होगा, burma के बारे में जाना भी होगा, तो आपको मालूम होगा कि burma अपने आप में एक स्वतंत्र देश था जी, जो कनेक्ट करता था साउथ ईस्ट एशिया से। और उस समय साउथ ईस्ट एशिया में डच, फ्रेंच, जर्मनी, इटली, उनकी कहीं ना कहीं उनका दबदबा देखने को मिलता था। और उसी बीच में अगर आप देखेंगे तो myanmar जो था, जो भारत से सटा हुआ था उस समय, उस समय भारत था ब्रिटिश के अंडर में। यह एकमात्र स्वतंत्र देश हुआ करता था, मतलब फ्री था, इंडिपेंडेंट था, आजाद था अपने आप में। और इस देश की कुछ ऐसी उलझने, जो इसने कुछ ऐसी चीजें की जो उलझनों में इनको डाल देती है और फिर इनको सामना करना पड़ता है विश्व की सबसे बड़ी साम्राज्यवादी शक्ति ब्रिटेन, जिसका सबसे बड़ी कॉलोनी पूरे एशिया में अगर कहीं थी तो वो था भारत। इवन पूरे विश्व में अगर कह दें, जहां से वो सबसे ज्यादा अर्न करते थे, जहां से कमा के उन्होंने अपने देश को बनाया है, आज वर्तमान जो ब्रिटेन है वो हमारे पैसों पे है। अगर आपको ऐसा बताया जाए तो आपको सोच के कैसा लगेगा? हमें लगता है कि आपको बहुत अच्छा लगेगा कि भाई साहब तुम जो उड़ रहे हो ना, हमारे पैसे पे उड़ रहे हो, कुछ ऐसा ही है। ऐसा ही कुछ हुआ burma के साथ में।
Burma myanmar एक ऐसा क्षेत्र था जहां पे घने जंगल पाए जाते थे और घने जंगल में लकड़ी जो है वुड, वो बहुत ही अच्छे किस्म की, बहुत ही अच्छे प्रकार की वुड वहां पे अवेलेबल थी। उस समय 1750 का एक समय था जब ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति आ चुकी थी। औद्योगिक क्रांति में कुछ वस्तुओं का विनिर्माण किया जा रहा था, मतलब मैन्युफैक्चर किया जा रहा था। और जब उनका मैन्युफैक्चर हो रहा था तो उनको सेल करने के लिए मार्केट की जरूरत थी, और दूसरा मैन्युफैक्चरिंग के लिए इंडस्ट्री को रॉ मटेरियल की जरूरी थी, जरूरत थी, जिसमें वुड जो था उसकी डिमांड बढ़ रही थी। तो myanmar को अंग्रेजों ने अपने चश्मे से देखा, उनके इन दो चश्मों में एक चश्मा जो था वो दिखाता था कि भैया बाजार बहुत बड़ा है, हम अपनी विनिर्मित वस्तुएं, विनिर्माण नहीं, विनिर्मित वस्तुएं यहां पे बेचेंगे, और दूसरा हम यहां से मतलब मैन्युफैक्चर गुड्स को सेल करेंगे, myanmar को एक बाजार के रूप में देखेंगे, और दूसरा यहां से इसके घने जंगल की जो लकड़ियां हैं, जो वुड है, इनको हम लेके जाएंगे कहां पे, इंग्लैंड, और उनसे विभिन्न प्रकार की चीजें बनाएंगे। इस सोच ने ब्रिटिश की खुराफाती दिमाग में पहले ही जन्म ले लिया था। लेकिन करे तो करे कैसे, वह एक स्वतंत्र देश है, वो कभी भी इनसे लड़ा नहीं है। अचानक से myanmar में सत्ता परिवर्तन होता है। सत्ता परिवर्तन होता है, myanmar पश्चिम की ओर अपना साम्राज्यवादी विस्तार करता है, क्योंकि उस समय वह पूर्व की ओर नहीं जा सकता था, क्योंकि वहां पे बहुत बड़ी शक्तियां मौजूद थी और ब्रिटिश का लिमिटेशन बंगाल तक था, नॉर्थ ईस्ट में बहुत ज्यादा नहीं था। नॉर्थ ईस्ट मतलब वर्तमान में हमारी सेवन सिस्टर्स वाला जो एरिया है आपका, जिसे आप कहते हो आपका मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, इन सभी इलाकों की मैं बात कर रहा हूं। इन सभी इलाकों में ब्रिटिश घुसेंगे जब उनको डिब्रूगढ़ में ऑयल मिलेगा, तेल के लिए घुसेंगे। लेकिन उससे पहले इनका बहुत ज्यादा दबदबा था नहीं। आसाम तक अगर बोला जाए तो बहुत ज्यादा था, क्योंकि उस समय एक लंबे समय तक और मुगलों का भी नहीं था। तो ये जो क्षेत्र था भारत का, एक हिसाब से बड़ी बड़ी सत्ताओं से दूर था, क्योंकि उस समय अहोम साम्राज्य का शासन था जो मुगलों के टाइम में भी था। अब ये जो क्षेत्र आपका है उत्तर पूर्वी क्षेत्र, इस क्षेत्र में कोई बहुत बड़ी पावर नहीं थी, तो myanmar ने सोचा क्यों ना हम अपने क्षेत्र का यहाँ पे विस्तार कर ले। myanmar की पश्चिम में साम्राज्यवादी सोच ब्रिटिश को देती है एक, एक मोटिव, एक बहाना, जिसे हम लैटिन के शब्द में बहुत अच्छे से बोलते हैं कॉसस बेली। किसी ने सुना है ये शब्द? एक शब्द है बहुत अच्छा, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, आपको मालूम, मालूम भी होना चाहिए ये शब्द। शब्द का नाम है कॉसस बेली। आप में से कितने लोग जानते हैं कि ये शब्द क्या है, जरा बताएंगे? ठीक है, हम्म, लाइक करो भाई, लाइक करो। बाकी सब बच्चे बोल रहे लाइक करने को, तुमको शर्म नहीं आती है? तुम क्या चाहते हो कॉसस बेली आ जाए? जी समझ में आ रहा है, इस तरीके से पढ़ना समझ में आ रहा है तो पढ़ाऊं ना, फिर मैं डायरेक्ट भी पढ़ा सकता हूं, लेकिन अप्रोच को जन्म देना बहुत जरूरी है। अगर बेटा हम लोग अप्रोच को जन्म नहीं देंगे तो पढ़ने में मजा नहीं आएगा। कॉसस बेली लैटिन भाषा का एक शब्द है जिसका मतलब होता है कोई ऐसा एक्ट या कोई ऐसा इवेंट हो जिसे इधर प्रवोक किया गया हो और it is used for to justify the war. मतलब जब आप किसी युद्ध को जस्टिफाई करने के लिए, यस मैंने आपको पढ़ाया था जस्ट वॉर थ्योरी में, जस्ट एट वेलम, ठीक है, क्लियर है, जस्ट एट वेलो, ये जो मैंने आपको पढ़ाया था उसी में आता है कॉसस बेली। मतलब ये एक एक्ट है या ये एक इवेंट है जिसे या तो प्रवोक किया गया है, क्लियर है, और या फिर प्रवोक किया गया है या फिर इसे यूज किया गया है to justify, to justify the war, ठीक है, किसी युद्ध को जस्टिफाई करने के लिए। पश्चिम में burma अपनी शक्तियां बढ़ा रहा था, अंग्रेजों को लगा कि it is the right time to use casus belli. Means Burma के द्वारा किया गया ये जो एक्ट था, ये जो इवेंट हुआ, उस इवेंट को इन्होंने वॉर अपने द्वारा burma पे किए गए आक्रमण, जो तीन युद्ध हुए थे, first Anglo Burma war, first Anglo Burmese war, second and third, इस प्रकार से तीन युद्ध हुए। फाइनली 1885 में burma को अपने कब्जे में कर लिया गया। इस युद्ध को जस्टिफाई करने के लिए आपको एक इवेंट तो चाहिए था, एक इंसिडेंट चाहिए था, एक ऐसा एक्ट चाहिए था जो आपकी इस एक्ट को जस्टिफाई करे, आपके इस युद्ध को जस्टिफाई करे। उस कॉसस वैली में burma के पश्चिम की ओर साम्राज्यवादी विस्तार जो था उसका प्रयोग किया गया, जिसे अगर बोला जाए तो बातचीत से सुलझा दिया जाता है, क्योंकि आपको मालूम है कि विश्व में इतने बड़े-बड़े युद्ध हुए, चाहे वो प्रथम विश्व युद्ध हो चाहे द्वितीय विश्व युद्ध हो, आखिर मामला तो बात करने से ही सुलझता है। लेकिन बात नहीं करनी थी, burma के बाजार पर बुरी नजर थी ब्रिटिश की, और burma के घने जंगलों की जो लकड़ियां थी, वुड जो था, उसका ब्रिटेन अपने औद्योगिक कारखानों में उनका यूज करना चाहता था और उससे मार्केट में सेल करके बहुत ज्यादा मुनाफा कमाना चाहता था। इसी लालच ने कॉसस वैली, उस इंसिडेंट को कॉसस वैली में जन्म दे दिया, जिसने वॉर थ्योरी को प्रूव किया। आइए देखते हैं कि ये कैसे हुआ। ठीक है, हम्म, क्लियर है? हाँ, ये मैंने आपको जस्ट वॉर थ्योरी में आंसर राइटिंग कराई थी, ठीक। हम्म, ओके, चल आगे देखते हैं। तो my dear future IAS officers, the incident started with the Anglo Burmese war, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा फैक्ट पे चलेंगे, स्पेक्ट्रम में क्या दिया उस पे चलेंगे, और बीच बीच में मैं थोड़ा सा वो तड़का कहते हैं ना, वो मैं लगाता रहूँगा, ताकि आप स्टोरी के साथ कनेक्ट रहें, फील ना करें कि भाई हमको सबने पीछा छोड़ दिया, क्या पढ़ रहे, लाइन टू लाइन पढ़ रहे, हर एक पॉइंट को जस्टिफाई किया जाएगा। तैयार हैं? चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले, in the beginning of the 19th century, Burma was a Burma was a free country and wanted to expand westward. ठीक है, जो पश्चिम में अपने आप को एक्सपांड करना चाहता था। पश्चिम का मतलब क्या है कि burma आना चाहता था उस समय इस तरफ, जो कि क्षेत्र था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का, मतलब उस समय यह ब्रिटिश कॉलोनियल इंडिया का एरिया, एरिया था। अच्छा, तो वाई ब्रिटिश एनेक्स्ड burma, एक क्वेश्चन आता है कि आखिर ब्रिटिश ने burma को एनेक्स क्यों किया। तो there are the three reasons जो हम लोग देखेंगे आज यहाँ पे। ये तीन रीजंस ऐसे थे जिसने इनको मजबूर किया। तो सबसे पहला था the lure of the forest resource of Burma. Burma का जो फॉरेस्ट, फॉरेस्ट रिसोर्स था उसकी एक अलग सी इनकी लालच थी, क्योंकि ये अपने औद्योगिक कारखाने में उसको ले जाना चाहते थे, रॉ मटेरियल के रूप में burma के फॉरेस्ट रिसोर्स का यूज करना चाहते थे। Market for the British manufacturers in Burma, और burma में ब्रिटिश के मैन्युफैक्चरर्स के लिए मार्केट जमाना चाहते थे, मतलब more market, more demand, more sale, more sale, more profit. मतलब बात तो आखिर क्या थी, लाभ की थी। जी हाँ, जिसे हम पूंजीवाद कह सकते हैं। ओके, हाँ बेटा, क्वालिटी वीडियो की आप अपनी साइड से बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे एचडी चल रहा है, ठीक है। हाँ, the need to check French ambition in Burma and the rest of the South East Asia. दूसरी बात है, ये ब्रिटिश कहते हैं कि हम burma में फ्रांसीसियों के जो निकटता थी वहाँ के राजा की, उसको हम देख रहे थे और हम नहीं चाहते थे कि फिर से मेरे करीब में कोई मेरा विदेशी शत्रु आ जाए, मतलब यूरोप का कोई एक देश आ जाए जिसे हमने भारत के क्षेत्रों से भगा दिया है, लेकिन मेरे पड़ोस में भी वो दिखना नहीं चाहिए। जी हाँ, मतलब ये बफर स्टेट, इसको बफर कंट्री के रूप में डेवलप करना चाहते थे। इन्होंने फ्रांस का भी एक एग्जाम्पल दिया और साउथ ईस्ट एशिया में जो कि डच, फ्रेंच, रशियन सब मौजूद थे। उससे इंडिया को बचाने के लिए burma को कब्जे में करना बहुत जरूरी था। आखिर ये तीन रीजन थे, इन रीजन ने जन्म दिया तीन, थ्री एंग्लो बर्मीज वॉर को। इन द एंड 1885 में burma को ब्रिटिश कैप्चर कर लेते हैं 1885 में, लेकिन ये बहुत लंबे समय तक ब्रिटिश के कब्जे में रहा नहीं। इसके पीछे क्या कारण थे जानेंगे आज के इस सेशन में। चलिए देखेंगे आगे। क्लियर जी? Why first Burma war was fought? तो फर्स्ट Burma war 1824 से 1826 के बीच में हुआ था, ठीक है। हाँ बच्चों, आपको थोड़ा सा क्या करना है, मैंने आपको बोला था ना कि अप्रोच जन्म करो, अप्रोच को जन्म करो, मतलब जन्म करो मतलब डेवलप करो अपनी इस स्ट्रेटजी में। कैसा अप्रोच? सोच को विकसित करो। कैसी सोच बताता हूं कैसे। क्या 1750 में औद्योगिक क्रांति आई थी? जी। औद्योगिक क्रांति 1820 में अपने पीक पे थी? जी। अगर किसी देश में उद्योग का विकास होता है, वो अपने पीक पे होता है, तो उसको दो चीज की जरूरत होती है, एक रॉ मटेरियल और एक मार्केट। जी हाँ, उस समय इसी दो चीजों ने burma की ओर ब्रिटिश का ध्यान आकर्षित किया था कि हमें यहां बाजार भी मिलेगा और यहां से रॉ मटेरियल भी मिलेगा, मतलब फॉरेस्ट रिसोर्स। और देखिए आप 1824 और 26 के बीच में पहला युद्ध हो ही गया। इससे पहले भी बहुत से इंसिडेंट हुए थे, लेकिन नक्को बाबा नक्को, मतलब हमें नहीं लड़ना है क्योंकि हमें वहां से कुछ मिलने ही वाला नहीं था। ये तो मान लो वर्तमान में अमेरिका की तरह हो गया, जिस देश में तेल है वहां वो अटैक कर देते हैं, डेमोक्रेसी ले आते हैं, और जहां तेल नहीं है वहां डेमोक्रेसी नहीं लाते। tibet में नहीं आते कभी कि आओ डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करते, वहां नहीं आएंगे, बहुत चालाक है वो। ऐसे ही ब्रिटिश थे, जब तक मजबूरी नहीं थी तब तक myanmar नहीं गए। जब देखा कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पीक पे है, हमें मार्केट चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए, बोले चलो रे अटैक करो रे, हो गया काम। ठीक है, देखेंगे आगे। और क्या हुआ, बर्मीज एक्सपांशन वेस्टवर्ड। जो बर्मीज थे वो एक्सपांड, अपने आप को एक्सपांड कर रहे थे पश्चिम में, मतलब इंडिया की ओर, और इन्होंने इंडिया में अटैक कर, कर दिया और अराकान और मणिपुर के इलाकों को अपने कब्जे में कर लिया। जी, अराकान जो क्षेत्र है ना, ये myanmar का क्षेत्र है, ये वाला, ठीक है, ये वाला क्षेत्र जो है ना अराकान कहलाता है। और फिर हमारे इंडिया का मणिपुर, इसको अपने कब्जे में कर लिया, क्योंकि उस समय अगर आज वर्तमान में इनका मैप देखें तो उस समय ये एम्पायर कुछ इतना हुआ करता था, समझ रहे हैं, हाँ इतना हुआ करता था बस, इससे ज्यादा नहीं था। ये अराकान का क्षेत्र होता था। Threat to Assam and the Brahmaputra valley, इसने क्या किया, आसाम और ब्रह्मपुत्र वैली में एक थ्रेट पैदा कर दिया, मतलब डर कि आने वाले समय में अगर ये मणिपुर, अराकान आ सकते, तो आने वाले समय में ये आसाम और ब्रह्मपुत्र की ओर आ सकते, बल्कि इनकी सेना आ भी गई थी। Continuous friction along the ill defended border between Bengal and Burma, ठीक है, और बंगाल और burma के बीच में इल डिफेंडेड, उस समय जो बांग्लादेश था हमारे बंगाल का क्षेत्र था और वहां से अराकान मिलता जुलता था, हमेशा डिस्प्यूट होते थे, नहीं भाई ये हमारा इलाका है, वो बोले हमारा इलाका है, और दोनों आपस में बहुत लंबे समय से प्रॉब्लम चल रही थी। ब्रिटिश का ध्यान क्यों नहीं गया? क्योंकि ब्रिटिश की औद्योगिक क्रांति अपने पीक पे नहीं थी, लेकिन जैसे पीक पे गई, कॉसस वैली कॉज बनाया गया और आप देखते हैं कि प्रथम एंग्लो बर्मीज वॉर जो है वो हैपन होता है। आप यहां पे देखेंगे ब्रिटिश इसके खिलाफ में एक्सपीडिशन करती है, ब्रिटिश फोर्स इंटर करती है और सबसे पहले रंगून को अपने कब्जे में कर लेती है। जी हाँ, वही जो बहुत ही फेमस गाना है ना, वही रंगून, मई 1824 में। And reached within 72 kilometre of the capital Ava. उस समय myanmar की जो किंगडम थी आवा, उनकी कैपिटल के नाम पे ही किंगडम का नाम था आवा, वहां से 72 किलोमीटर की दूरी पे ये पहुंच गए थे, जो कि एक बहुत बड़ा थ्रेट था वहां की burma गवर्नमेंट सरकार मोनार्की के लिए। जी हाँ, अब वहां पे जब ये पहुंचे, इन्होंने इनको हराया, रंगून को कब्जा किया, तो एक ट्रीटी हुई इनके बीच में, जिसे हम कहते हैं ट्रीटी ऑफ यांदाबो 1826। इसके ऊपर यूपीएससी ने कई बार क्वेश्चन पूछे हुए। आइए देखते हैं कि ट्रीटी ऑफ यांदाबो में किस प्रकार की बातों पर डिस्कशन हुआ था। ठीक है, जी हाँ, देखेंगे। चलिए, क्या हो रहा है 240 पे, देखो मैं 240 पे भी क्लियर दिख रहा हूं, मालूम। चलो भाई देखेंगे। सबसे पहला भाई साहब, हमने जो युद्ध लड़ा उसमें हमें जो लॉस हुआ 1 करोड़ रुपए आप कंपनसेशन देंगे burma सरकार पे, 1 करोड़ का कंपनसेशन। उसके अलावा कोस्टल प्रोविंस मतलब अराकान, ठीक है, तेनसेरिम, क्लियर है, इन दोनों को इन्होंने सीड कर लिया, मतलब अपने कब्जे में ले लिया। और बोला कि आसाम जो आपका आ, हाँ, चा, ये चाचर रीजन है, कछार रीजन भी बोला जाता है, और जो जैंतिया रीजन है, इन तीनों रीजन पे अपना क्लेम हटा लो। तो देखो दो चीजें हुई थी, कंफ्यूज मत होना। क्यों? क्योंकि मैं अगर एमसीक्यू बनाऊंगा तो मैं क्या करूंगा, इनको चेंज कर दूंगा, मैं सीड में इनको लिख दूंगा और अबॉन्डन द क्लेम में इनको लिख दूंगा। आप 100% कंफ्यूज होगे क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में प्रेशर ज्यादा होता है। तो अभी से नोट्स में लिख लेना अलग अलग करके। अराकान तेनसेरिम जो जगह थी इनको अपने कब्जे में लिया और burma को मजबूर किया कि वो अपना क्लेम जो है इन पे से छोड़ दे। मतलब उस समय जो जैंतिया की पहाड़ियां हैं, आसाम है, कछार रीजन है, इनको छोड़ दे। क्लियर है? यस, इसी अप्रोच में मैं आपको फंसाता हूं।
क्लियर? बस इस चीज को ध्यान में रखना, बाकी तो साम, बाकी तो सब काम हो जाएगा जबरदस्त। चलिए, recognise Manipur as an independent state, ठीक है, और मणिपुर को बोला burma से कि तुम ये एक्सेप्ट करो कि वह एक स्वतंत्र राज्य है, तुम्हारे कब्जे में नहीं है। सब कुछ लिखवा लिया, मतलब burma भी लाई, कहां लिखूं, पीछे से ब्रिटिश लिख, हाँ साहब कहां लिखूं और क्या लिखूं, सब मतलब एक अपमानजनक ह्यूमिलिएटिंग ट्रिटी थी burma वालों के लिए ये। अब ये treaty of Yandabo, negotiate a commercial treaty with the Britain. लो भाई, ब्रिटेन के साथ, मतलब burma के साथ में जो burma सरकार जो थी ब्रिटेन के साथ में कॉमर्शियल ट्रिटी करती है। देखिए लालच आ गई जी, क्या था, accept a British resident at Ava, ठीक है, ब्रिटिश रेजिडेंट आवा में इनके किंगडम में जाएगा, और क्योंकि ये भारत का क्षेत्र नहीं है, अब ये कब्जा नहीं हुआ है, अभी भी यह विदेशी क्षेत्र है, तो इसलिए burma का एक इनवॉय, इनवॉय मतलब दूत, राजदूत, ये आके बैठेगा कलकत्ता में। कहां पे आके बैठेगा बेटा? कलकत्ता में, ठीक है। तो उनका राजदूत कलकत्ता में आएगा, इनका रेजिडेंट जाएगा आवा में बैठेगा, एक बहुत अच्छे संबंध डेवलप किए जाएंगे और कॉमर्शियल ट्रीटी की जाएगी। जी साहब, यहां पैसा देके खरीदेंगे। क्या ब्रिटिश पैसा देके खरीदने के लिए लंबे समय तक इंतजार करेंगे? नहीं। क्या उनके अंदर लालच नहीं आएगा, अरे यार पैसा दे रहे, दो झापड़ मार के छीनी क्यों नहीं लेते? ठीक है जी। आप इमेजिन करो, एक गरीब आदमी बेचारा गांव से कुछ सामान फल सब्जियां लाके बेच रहा है, एक आदमी गया पैसे देके खरीदा, वो खुश हो गया, एक आदमी गया उसको चार झापड़ मारे, उठा के ले गया सारी सब्जी। ब्रिटिश ये थे, ऐसी हरकतें करते, कितने बदतमीज थे, समझ सकते हो आप, ठीक है जी। आगे देखेंगे, अब ये एरियाज हैं, आपको मालूम होना चाहिए। ये आपका पूरा किंगडम ऑफ आवा इतना था, ये नीचे आपका पेगू, ठीक है, रंगून बिल्कुल कोस्टल में था, और यहाँ पे पेगू था, नीचे का पूरा क्षेत्र था। तो ये उस समय myanmar का पूरा क्षेत्र हुआ करता था। ये आपका रखाइन स्टेट जहां है, ये आराकान हुआ करता था उस समय। तो ये मैं आपको बस एक मैप अंडरस्टैंडिंग के लिए दिया। अब बात हुई कि 1826 में ट्रिटी हो गई थी, आखिर ऐसा क्या हुआ कि 26 साल बाद फिर युद्ध होता है, ठीक है। 1826 में 26 जोड़ो अठारह सौ बावन आएगा। ये सीसेट का पहला क्वेश्चन है। सेकेंड Burma war अठारह सौ बावन में हुआ। अब आखिर इसके पीछे कारण क्या था, क्यों हुआ, तो देखेंगे। Result of the British commercial need, जी, क्योंकि अब इनकी भूख बढ़ रही थी, अब ये पैसे दे के नहीं खरीदना चाहते थे, अब ये दो झापड़ मार के लाना चाहते थे, ठीक है। हाँ, imperialist policy of Lord Dalhousie. Lord Dalhousie अपने क्षेत्र का विस्तार करना चाहता था, क्योंकि लॉर्ड डलहौजी के पहले मैंने आपको पढ़ाया है, जो गवर्नर जनरल, जनरल थे वो एक फिलोसॉफी फॉलो करते थे, लिव एंड let live, जियो और जीने दो। डलहौजी कहता था कि don't live and don't let live.
ठीक है, ना तो जिएंगे और ना तो जीने देंगे। ये थे हमारे डलहौजी। डलहौजी ने अपनी एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी, इंपीरियलिस्ट, थोड़ा सा साम्राज्यवादी उनकी सोच, और British merchants were keen to get hold of timber resource of upper Burma, और इनको मिला था उस समय लोअर burma. ठीक है, जब इन्होंने रंगून को कब्जे में किया तो उसका नाम बदल के कर दिया लोअर burma. और उस समय ये जो किंगडम थी आवा, ये अपर burma थी। इनको अपर burma चाहिए था, वहां पे घने जंगल थे, वहां रिसोर्स, रिसोर्स अच्छे थे। मान लो इन्होंने एक ऐसे सब्जी वाले को लूट लिया जिसके पास में कुछ टेढ़े मेढ़े प्याज पड़े थे, जो उनको तिरछी नजर से ऐसे ऐसे देख रहे थे, और कुछ नहीं था। अब इनको लगा कि यार अच्छा सब्जी वाला तो वो है, उसको लूटना है, तो प्लान बनाया कि हम लोग अपर burma भी चाहिए। कहते हैं ना कि necessity is a mother of invention, ठीक है, ये इनकी आवश्यकता है और इसी आवश्यकता ने इनको कई सारे युद्ध के लिए, कई सारे युद्ध जो है उन पे थोप दिए गए। देखिए लालच बुरी बला है, आप यहां से समझ सकते हैं, यही इतिहास में सीखा जाता है और कुछ नहीं। This time the British occupied Pegu, इस बार इन्होंने सेकेंड वॉर लड़ा, इस वॉर में इन्होंने पेगू को कब्जे में किया, ठीक है, the only remaining coastal province of Burma, ठीक है, ये एकमात्र कोस्टल प्रोविंस था जो उस समय इनके अंडर में नहीं था, इन्होंने पेगू को भी कब्जे में कर लिया। An intense guerrilla resistance, guerrilla war हुआ, ब्रिटिश को लड़ना पड़ा और ब्रिटिश लड़ लड़कर पूरे जो आपका लोअर burma है उसके ऊपर अपना कंट्रोल कर, कर लेता है। तो आप याद रखेंगे इंसिडेंट पहले युद्ध में रंगून, ठीक है, वहां के बाद में पेगू और फिर लोअर burma पूरा हो जाएगा सेकेंड एंग्लो बर्मीज वॉर में। तो क्या ये एरिया जस्टिफाइड कर पाए आप, जल्दी बताएं। हम्म, क्लियर? चलो सेशन को लाइक कर दो, शर्म मत करो, नहीं करोगे फिर देख लो भूल जाओगे, फिर मुझे मत बताना, ठीक है। हाँ <laughs> चलिए, तो इसमें क्या क्या आपको याद रखना है, बस एक ही चीज है, मैं बता देता हूं। इसका एक ही फॉर्मूला है, लालच, लालच बुरी बला है। लालच बुरी बला के अलावा पेगू, ठीक है, इक्वल टू लोअर burma, ठीक है, under British East India Company. Clear जी? तो लोअर burma अब इनके अधीन आ गया है, इनको बढ़ना था थोड़ा उत्तर की ओर। अब होता है समय चेंज, आता है थर्ड Burma war 1885। हुआ क्या, हुआ क्या कि जब लोअर burma कैप्चर हुआ, जब लोअर burma इनके आधा, आ, मतलब अधीन आ गया, तो उस समय बोला जाता है कि एक किंग थे, जब ये लोअर burma इनके अधिकार में गया, पागन मिन एक किंग थे, इनको, इनको रिप्लेस करके, मतलब he was, he was replaced by his half brother, सौतेले भाई, ठीक है, जिनका नाम था मिंडन मिन। स्पेक्ट्रम में इनका नाम भिंडन दे दिया है, वो मिंडन मिन है, ठीक है जी। तो पगन मिन जो थे, इनको, इनके खिलाफ में आवा किंगडम के महल में विद्रोह हो जाता है। myanmar की जनता कहती है कि हमारा राजा जो है बहुत ही कमजोर है, कायर है, लाओ इसको महल से निकालो, इसको इसकी सेवा कर दी जाए। तभी मिंडन मिन कहते हैं कि कोई बात नहीं है, हमारे जो सौतेले भैया से गलती हुई है क्षमा करो, विद्रोह मत करो, अब मैं बैठूंगा राजगद्दी पे और मैं लूंगा आपके सारे आपके ऊपर हुए अत्याचारों का बदला। मान लो कोई बहुत बड़ा ऐसा व्यक्ति आ गया हो myanmar की जनता के लिए कि लगा हो myanmar की जनता जो त्राहिमाम कर रही थी अचानक खुश हो गई, बोला ओके बी एक्सेप्टेड, और एक नया राजा आ जाता है myanmar की सत्ता में। सत्ता में होता है परिवर्तन। पिता था, लंबे समय तक चला। मिंडन मिन ने मांडले नाम का एक एरिया डेवलप किया, ठीक है जी हाँ, मांडले नाम का एक एरिया डेवलप किया। आपने सुना होगा मांडले जेल में किसको भेजा था, चैट बॉक्स में बताएं। उस एरिया को ये फोर्टिफाइड करना चाहते थे, लेकिन उसी बीच में क्या हुआ कि मिंडन मिन की हो गई डेथ, ठीक है, यस, सबका बदला लिया गया था, third Burma war. After the death of Burmese king, ठीक है, यहां मिंडन लिख लेना बेटा, मिंडन his son थीबो, थीबो आया इनका बेटा, नाम से देख रहे हो जैसे लग रहा है कोई बॉक्सर है, जी हाँ, थीबो आया द थ्रोन। और ये जो था ना hostile towards the British, Thibaw मान लो कि बचपन से उसको सिखाया गया था कि हमारा सबसे, मतलब बचपन में जब वो सोता नहीं था तो उसकी माँ कहती थी सो जा बेटा वरना ब्रिटिश आ जाएंगे। तो थीबा बोला ये क्या है मम्मी यार, जब देखो तो ब्रिटिश ब्रिटिश ब्रिटिश। तो बोले बहुत गंदे लोग हैं। तो बोले बस मुझे बड़ा होने तो बदला लेता हूं। मान लो कुछ ऐसी फीलिंग थी, मान लो बचपन में ही, बचपन से ही ये ब्रिटिश के बिल्कुल खिलाफ में नफरत से भरा हुआ। पिता की डेथ हुई, थीबा राजगद्दी पे बैठा और थीबा ने बोला जहां जहां ब्रिटिश दिखे खोपचे में ले जाओ, चार झापड़ दो। जी हाँ, कुछ ऐसी पॉलिसी स्टार्ट हुई। कैसे बताता हूं, देखिए। <laughs> तिलक जी को जेल में भेजा था, ठीक है, हाँ ये याद रखना। British merchant at Rangoon and lower Burma. देखो ब्रिटिश मर्चेंट उस समय दो जगह थे, रंगून फर्स्ट वॉर में, लोअर burma पेगू वगैरह सेकेंड वॉर में। Had been complaining about step motherly treatment. देख रहे हो विनोद, देख रहे हो विनोद, <laughs> जैसी करनी वैसी भरनी जी। स्टेप मदरली ट्रीटमेंट मतलब थीबा ने लोकल व्यापारियों को छूट दी, इनके ऊपर टैक्स बढ़ा दिए, उल्टा इनको लूट लिया जाता था। इनने बोला कि पिताजी, पिताजी कौन, कलकत्ता में जो बैठे थे, कलकत्ता में कौन बैठे थे, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। पिताजी से बोले पिताजी हमें बचाओ, ये हमारे तो सौतेले भाई का व्यवहार कर रहे हैं। अब उस समय जो पिताजी थे, थे लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन ने बोला okay okay let me check, एक बार बात करने दो थीबा से। थीबा ने क्या किया, ठीक है, बहुत मामले को <laughs> सीरियसली लिया, इनको खूब धोया, negotiating commercial treaties with the rival powers, और तो और फ्रांस, जर्मनी और इटली के साथ व्यापार की संधि कर ली। लो, फ्रांस भी आ गया, इटली भी आ गया, और जर्मन मतलब फ्रांस, जर्मनी और इटली तीनों आ गए, और तीनों के साथ इन्होंने एक ट्रीटी की। देख रहे हो विनोद, संधि हो गई है जी। इसके अलावा फ्रांसीसियों ने तो एक कदम आगे बढ़ गए। फ्रांसीसी बोले हम तो मांडले से एक ट्रेन लिंक ले जाएँगे अपनी टेरिटरी साउथ ईस्ट एशिया में। थीबा बोला बिल्कुल ले जाओ, एक डिब्बा हमको भी देना, हम घूमेंगे। बोले ओके ओके ठीक है। अब क्या हुआ, फ्रांसीसियों से हो रही है करीबी, ब्रिटिश के साथ हो रहा है बुरा व्यवहार। एक बहुत ही कम उम्र का बालक जिसने ब्रिटिश को यह फील करा दिया कि इतनी बड़ी साम्राज्यवादी शक्ति होने के बावजूद उनके साथ में स्टेप मदरली बिहेवियर हो रहा है myanmar में, और उसके चलते में अगर आप देखेंगे एक और फिर लास्ट में क्या किया, humiliating fine and had been impose on the British timber company by Thibaw. और ब्रिटिश टिम्बर कंपनी जो वहां काम कर रही थी उसके ऊपर बहुत बड़ा एक जुर्माना लगा दिया। बोला तुम, तुम्हारे ऊपर ये जुर्माना है, इतना पैसा दोगे, और वो पैसा बोला जाता है, कुछ लोग कहते हैं वो कंपनी अगर कई सालों तक काम करती तो भी नहीं दे पाती। बेचारी कंपनी रोते रोते आई कलकत्ता, बोली हमारे साथ ये हो गया वो हो गया। तो डफरिन का अब यहाँ पे जो डफरिन का कहते हैं ना कि क्या कहते हैं उसको, टॉलरेंस, ठीक है, जो डफरिन एक बैठा हुआ था कि भाई अब नहीं अब नहीं, ठीक है, मान लो डफरिन वाज लाइक भगवान श्री कृष्ण, ठीक है, और ये जो थे थीबा शिशुपाल थे, थीबा करते जा रहे थे, वो बर्दाश्त करते जा रहे थे, फिर आखिरी बार में डफरिन जो थे उनकी जो टॉलरेंस है जो वो टूट गई, ठीक है, उनके अंदर जो एक कहते हैं कि <laughs> थोड़ा बहुत भी बचा हुआ था उस समय रिस्पेक्ट कि भैया नहीं करेंगे युद्ध, वो टूट गया। डफरिन ने ऑर्डर दिया इन्वेजन करो, और अपर burma को 1885 में जीत ली-, लिया गया। और इस प्रकार से अपर burma जो है उसकी कहानी होती है यहाँ पे समाप्त। आइए देखते हैं कि उसके बाद की बात क्या है। ये थोड़ा सा वैल्यू एडिशन है।
फिर अपर burma को कब्जा तो किया गया, लेकिन एक बहुत लंबे समय तक अपर burma में इनको गुरिल्ला अपराइजिंग देखने को मिला, क्योंकि burma के लोग इनके अंडर में रहना नहीं चाहते थे, गुरिल्ला अपराइजिंग हुई, ठीक है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे in the whole of Burma soon after a nationalist movement after the first world war, ठीक है, और प्रथम विश्व युद्ध के बाद में वहां पे एक नेशनलिस्ट मूवमेंट चला। The Burmese nationals joined hand with the Indian National Congress. देखो बेटा फॉरेन पॉलिसी आई, yes, foreign policy of British East India come sorry foreign policy of Indian nationalist, Indian nationalist during, ये भी आंसर राइटिंग लिखवाई थी ना, देखो पॉइंट आ गया। The Burmese nationalist joined hand with the Indian nationals, जो burma के नेशनलिस्ट थे, ठीक है, उन्होंने इंडियन नेशनल्स के साथ में हाथ मिला लिया और कहा भाई साहब तुम टेंशन मत लो, तुम विद्रोह करो, हम तुम्हारे साथ हैं, ठीक है। अब उनको तो विद्रोह का फायदा मिलेगा, ये कुछ ना कर पाएंगे। अब क्या हुआ, इस तरीके से जो burma में ब्रिटिश थे वो कमजोर पड़ गए और ब्रिटिश ने मजबूरी में 1935 में इंडिया से burma को सेपरेट कर दिया, ठीक है। तो 1935 में सेपरेट किया, फिर भी विरोध होता रहा और इस विरोध के बाद में फाइनली 4 जनवरी 1948 को burma जो था वो इनसे आजाद हो जाता है। और इस प्रकार से 1947 15 अगस्त को भारत और 4 जनवरी 1947 को burma आजाद हो जाते हैं। ये यहाँ पे गेम होता है समाप्त। तिब्बत चले, बताओ तो लाइक करो जो जो नहीं लाइक किया सेशन को, फिर तिब्बत चलते हैं। रेडी है तिब्बत जाने के लिए? बताइए। हम्म, चलो चलिए तिब्बत चलते हैं। अब हम लोग आ गए इस बहुत ही अच्छी जगह पे जिसे, जिसका नाम है तिब्बत। तिब्बत आपको मालूम होगा कि भारत का जो नेपाल का उत्तरी क्षेत्र है या फिर आपके उत्तराखंड का क्षेत्र है या फिर हिमाचल का क्षेत्र है या फिर उधर आप लेह लद्दाख देख लेंगे, जिसके ऊपर अधिकार चीन ने कर लिया है। उसके साथ में एक अलग पॉलिसी इंडिया की थी जिसे हम anglo tibetan relation के नाम से जानते हैं। आखिर तिब्बत में ऐसा हुआ क्या था या तिब्बत में ऐसा क्या हो रहा था, उसके बारे में थोड़ा सा आपको जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो मैं आज आपको बताता हूं इसके बारे में, ठीक है। हाँ, कोई बात नहीं, मैं आपको बिना तिब्बत के घूम, मतलब बिना पासपोर्ट के तिब्बत घुमा दूंगा, ठीक है। टेंशन मत लो बेटा, मेरे राज में कोई टेंशन नहीं लेना, तुम तो बस मेहनत करो, मैं आपको सब घुमा दूंगा, ठीक है जी। चलिए, सुनाऊं स्टोरी? चलो बात करते हैं तिब्बत की। तिब्बत एक ऐसा पड़ोसी देश था जिसके पड़ोस में चाइना और भारत में नेपाल, उत्तराखंड और हिमाचल ये सभी क्षेत्र आते थे। उस समय सिक्किम भी था, उस समय क्षेत्र में आता था। तिब्बत एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जियोपॉलिटिकल लोकेशन पे था। तो 1773 में एक रेगुलेटिंग एक्ट आया। उस रेगुलेटिंग एक्ट के बाद में वारेन हेस्टिंग गवर्नर जनरल बना दिए जाते हैं पूरे भारत के, ठीक है, मतलब सॉरी बंगाल के। और उनके अधिकार में दो और प्रेसिडेंसी आ जाती हैं, एक मद्रास और एक बॉम्बे। जब Warren Hastings governor general of Bengal बनते हैं, बंगाल के गवर्नर जनरल, तो उन्होंने तिब्बत के साथ में अपने रिलेशन अच्छे करने चाहे। उसके लिए इनके द्वारा जॉर्ज आ, क्या नाम था उनका, हाँ जॉर्ज बोगले, ठीक है, उनको भेजा जाता है 1774 में। और 1774-75 का समय एक साल का पूरा समय था। जॉर्ज बोगले जाते हैं बात करने तिब्बत। तिब्बत में उस समय सरकार चलती है थियोक्रेसी। थियोक्रेसी गवर्नमेंट का मतलब होता है कि a country ruled by the priest on the name of the god, मतलब एक ऐसा देश जहां पे एक प्रीस्ट, मतलब एक कोई धार्मिक धर्म से संबंधित व्यक्ति, क्लियर है, धर्म का मुखिया भगवान और ईश्वर के नाम पर उस राज्य का एडमिनिस्ट्रेशन प्रशासन संभाल रहा हो, ऐसे राजतंत्र को हम कहते हैं थियोक्रेसी। जैसा कि भारत में मुगल भी था, मुगल भी थियोक्रेसी मतलब शरीयत के आधार पे, खलीफा के पोजीशन के आधार पे, क्योंकि सुल्तान का पोजीशन भी ऐसा ही था। उस समय यहां पे लामाज होते थे, मतलब dalai lama, ये वहां के प्रशासन को संभालते थे। लेकिन ब्रिटिश इंडिया से के साथ में इनकी कोई भी ट्रिटी पे डेवलपमेंट नहीं हुआ। समय बीतता गया, सत्रह सौ तिरासी में वारेन हेस्टिंग ने एक बार फिर से कोशिश की, लेकिन ये कोशिश भी फेल हो जाती है। इसके बाद भी तिब्बतियन जो थे वो इंडिया के साथ में, ब्रिटिश इंडिया के साथ में उस समय किसी प्रकार का कोई रिलेशन रखना नहीं चाहते थे, ना तो किसी ट्रेड पे लेकर कोई बात हुई। 1860 में पता चला कि धीरे से एक अफवाह उड़ी, अफवाह नहीं थी, वो तो बात सही थी, साइनो तिब्बतन एग्रीमेंट हुआ है, मतलब चीन जो है वो अपनी सोवरेनिटी तिब्बत पे शो करना चाहता है और चीन अपनी सोवरेनिटी तिब्बत पे दिखा रहा है। 1866 की बात है, 1866 की बात है। ये बात ब्रिटिश को पता चलती है तो ब्रिटिश के सामने दो टेंशन होते हैं। पहला टेंशन ये था कि हमें तिब्बत के साथ में अपना व्यापार बढ़ाना है, लेकिन अगर चीन इस प्रकार से अपना अधिकार बढ़ाएगा, अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाएगा तो हमारा क्या होगा। और दूसरी बात है, उस समय सिक्किम के साथ में तिब्बत के बाउंड्री डिस्प्यूट थे, जो कि उस समय भारत में ब्रिटिश इंडिया के इलाकों के लिए खतरनाक साबित हो सकते थे। इसको लेकर 1890 में एक संधि की गई। इस संधि को हम कहते हैं साइनो ब्रिटिश कन्वेंशन 1890।
साइनो ब्रिटिश कन्वेंशन 1890 में हुआ। इस ब्रिटिश कन्वेंशन में एक बाउंड्री का डीमार्केशन हुआ कि सिक्किम हमारा यहाँ तक है, तुम्हारा तिब्बत वहाँ तक है, तुम तुम हो तो हम हम हैं और हम ही हम हैं तो क्या तुम हो, ठीक है। इस प्रकार से एक संधि हुई और इंडो तिब्बतन के बीच में व्यापार को लेकर कुछ बातें की गई, लेकिन जल्द ही ये चीज फेल हो जाती है। क्यों? क्योंकि इसमें इंटर होता है रसिया। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना, मैं बात कर रहा हूँ रूस की। रूस का एक व्यक्ति था, रशियन पीपल, रशियन नेशनल्स, उस समय ये खुफिया विभाग ही होते थे, नेशनल्स के नाम से जाने जाते थे, मतलब नेशनल्स बोला ही जाता था हर जगह इनको, जिनका नाम था डोरजिएफ। डोरजिएफ dalai lama से मीटिंग करता है, dalai lama को विश्वास दिलाता है कि अगर आप हमारा साथ दोगे तो हम आपको चीन के प्रभाव से भी बचाएँगे और यहाँ पे हम धीरे-धीरे आपको हथियार भी और आपके प्रशासन को मजबूत भी करेंगे। इसके चलते dalai lama उनकी बात को एक्सेप्ट कर लेते हैं। जैसे dalai lama ये बात एक्सेप्ट करते हैं, उस समय भारत में लॉर्ड कर्जन का समय था। लॉर्ड कर्जन को दिखता है कि भाई अगर रसिया को, जिसको हमारे पूर्वजों ने, मतलब हमारे से पहले आने वाले गवर्नर जनरल ने उनको अफगानिस्तान में, Burma में सब जगह से सेव किया, तो हम तिब्बत में रशियंस को कैसे एंटर करने दे, अपने बिल्कुल करीब में अपने सबसे बड़े दुश्मन को किस प्रकार से रहने दे, ये बात उनको मजबूर कर रही थी। इस बात की मजबूरी में ही कर्जन ने यंग हस्बैंड को भेजा। कहां पे? चाइना। यंग हस्बैंड चाइना जाते हैं, उनके साथ में होता है कि चाइना जाओ और तिब्बत के लामा के साथ में तुम भी ऐसी संधि करो जो रशियंस ने की है। लेकिन यंग हस्बैंड फेल हो जाते हैं। यंग हस्बैंड कहते हैं लामा जी आप डेयरी मिल्क खा लीजिए, मान जाइए। लामा जी बोले नो, हमें, हम तो नहीं मानेंगे, ठीक है, तुम कुछ भी कर लो हम नहीं मानेंगे। ये बात थी मेरे हिसाब से 1904 की, ठीक है। तो 11 अप्रैल को यंग हस्बैंड जो थे वो आर्मी के साथ में पुश बैक कर देते हैं, तिब्बत में आर्मी एक्टिव हो जाती है। 11 अप्रैल को ये एक खास क्षेत्र उसको कब्जे में कर लेते हैं, गाटसे करके एक क्षेत्र है। उसके बाद फिर ये आगे बढ़ते हैं, 3 अगस्त को ये और आगे जाते हैं और ये लहासा वगैरह तक पहुँच जाते हैं और फिर इन्होंने अपनी संधि जो थी 7 सितंबर को सुना दी। उस संधि को हम कहते हैं ट्रिटी ऑफ लहासा। इस प्रकार से रशियन से अपने, मतलब रशियंस का इन्फ्लुएंस चाइना में कम करने के लिए तिब्बत में इन्होंने लहासा की ओर यंग हस्बैंड आगे गए और एक संधि कहते हैं जिसे हम कहते हैं लहासा की संधि, ट्रिटी ऑफ लहासा। इसके बारे में डिस्कस करेंगे नोट्स में। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। हाँ <laughs> समझ में आ रहा है, कनेक्ट कर पा रहे हो जी? मैं तो ऐसे ही खड़े खड़े पूरी स्टोरी आपको सुना दूँ।
ठीक है, <laughs> डेयरी मिल्क सिल्क देते तो बात बन सकती थी। जी बिल्कुल वर्मा जी, आपने बिल्कुल सही कहा, आपकी बात से तो मैं ठीक है बिल्कुल मतलब सपोर्ट करता हूं आपकी बात को। Anglo Tibetan relation, Tibet was ruled by the theocracy, Buddhist monk lamas under the nominal suzerainty of China. ठीक है, नाम मात्र की सुजरेनिटी थी। British effort to establish friendly commercial relations, लेकिन इनके साथ में कोई रिलेशन डेवलप नहीं हो पाया। कर्जन जब आया तो डेडलॉक आ गया। डेडलॉक मतलब रशियन के साथ में रिलेशन आ गया, अब तो कोई रास्ता ही नहीं दिख रहा था कि तिब्बत आपके साथ में कोई कॉमर्शियल नेगोशिएशंस करेंगे। जी, अब Chinese suzerainty over Tibet ineffective, अब चाइनीज सुजरेनिटी भी इनइफेक्टिव होने लगी, रसिया का इन्फ्लुएंस बढ़ने लगा और रशियंस आर्म्स और एम्यूनिशन तिब्बत में आने लगे और dalai lama ने उनके साथ में संबंध स्थापित कर लिया। कर्जन ने सेंड किया एक स्मॉल गोरखा कंटिंजेंट। लीडरशिप किसकी थी? कर्नल यंग हस्बैंड को। तिब्बत गए, ऑबलाइज किया, प्लीज एक्सेप्ट माई ट्रीटी, ये लो भाई साहब बात मान जाओ। इन्होंने बात नहीं मानी। Tibetans refused to negotiate and offered non-violent resistance. Buddhism, हथियार, हथियार तो नहीं उठाएंगे, नॉन वायलेंट रेजिस्टेंस करेंगे, विरोध तो करेंगे। विरोध हुआ तो यंग हस्बैंड नाराज हुए, बोले I am very young and I am husband, तो हम तो हो गए बहुत नाराज, अब हम करेंगे आपकी ओर क्या अटैक। अब इन्होंने क्या किया, बहुत बड़े लेवल पे अगर देखा जाए तो पुश किया तिब्बतियंस को, उन्हें मजबूर किया। अगस्त 1904 में while the Dalai Lama fled, Dalai Lama भाग गए उस क्षेत्र विशेष को छोड़कर, और उनके साथ में एक संधि हुई जिसे हम कहते हैं लहासा की संधि 1904। ठीक है, हाँ, अब जो 1904 की संधि हुई, ठीक है, उसके बारे में देख लेते हैं। Tibet would pay an indemnity of rupees 75 lakh at the rate of 1 lakh rupees per annum. देखो 75 लाख रुपए दोगे और हर साल 1 लाख रुपए दोगे, तो बेटा कितने साल तक दोगे? 75 इयर्स। देख रहे हो दिमाग, मतलब 75 साल तक बिना कहे, बिना कहे मतलब बिना बोले 75 साल तक हम तुम्हारे पिताजी हैं। देख रहे हो दिमाग, देख रहे हो विनोद, ठीक है <laughs> बताइए, ठीक है, क्लियर जी। As a security for payment the Indian government would occupy the Chumbi Valley. मतलब जब तक तुम पैसा दोगे इसकी सिक्योरिटी के लिए हम चुंबी वैली, चुंबी वैली जो है भूटान और सिक्किम के बीच का एरिया है, इसको 75 साल तक ये अपने पास रहेंगे। देख रहे हो, ठीक है, हाँ।
75 ईयर तक चुंबी वैली भी इनके कब्जे में रहेगा। Tibet would respect the frontier of Sikkim, और तिब्बत सिक्किम के क्षेत्र का उतना ही सम्मान करेगा जितना मेरा सम्मान करता है। और trade mart should be opened at Yatung, Gyantse and Gangtok. इन तीन जगहों पे इन्होंने अपने व्यापारिक बाजार खोल दिए। देख रहे हो विनोद, बहुत तेज है किसमें, व्यापार में। और Tibet would not grant any concession for railway, road, telegraph etc to any foreign state. और तिब्बत कभी भी किसी विदेशी क्षेत्र को रेलवे, रोड और टेलीग्राफ के लिए परमिशन नहीं देगा, क्योंकि ये इंटीग्रेशन करते हैं स्टेट का। और तुम तो परमिशन नहीं दोगे और तुम्हारी विदेशी क्षेत्र पे हमारा इन्फ्लुएंस रहेगा, क्योंकि भाई अगर ये किसी को परमिशन नहीं देंगे इस ट्रीटी के माध्यम से, तो इसका मतलब क्या है, Britain some control over foreign affairs of Tibet. और ब्रिटेन ने इस प्रकार से तिब्बत के विदेशी मामलों के ऊपर अपना प्रभाव जमा लिया। समझ में आया जी? आ गया समझ में? यस। <laughs> बहुत ज्यादा पैसा ले लिया था। अब क्या हुआ, ये बात सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो थे उनको पसंद नहीं आई। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने बोला, ठीक है, चार्ज किया कि क्यों सनक गए हो, खिसक गए हो, इतना पैसा कौन माँगता है भाई, 75 लाख रुपए, 75 लाख, और तुम सब 75 साल तक चुंबी वैली भी रखोगे। अबे शोषण करो यार, लिमिट में करो। हमें मियां मतलब तुम्हें तो हद पार कर दी, मतलब शोषण की 75 साल में भगवान जाने कितने लामा आ जाएँगे। तुमने, तुम ये कर क्या रहे हो चचा? British secretary of state of India उस समय गवर्नर जनरल को बहुत सुनाता है, और यंग हस्बैंड को तो मान लो ढूंढ रहा था कि यंग हस्बैंड छिपे छिपे घूम रहे थे, कहीं मिल जाए इनको भाई सब सेवा की जाए। क्यों? क्योंकि यंग हस्बैंड के इस एक्ट से रसिया और ब्रिटेन के वहाँ पर रिलेशन खराब हो रहे थे, और इस एक्ट के बाद में रशियन इन्वॉय इंग्लैंड गया और उसने यंग हस्बैंड की शिकायत की कि देखो शोषण तो किया जाता है, इतना कौन करता है यार, कौन करता है इतना एक्सप्लॉयटेशन। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने बोला ये तो हद हो गई, मैं तो जानता ही नहीं था, ओ माय रशियन ब्रदर तुम टेंशन मत लो, मैं अभी फोन मिलाता हूँ। और भाई साहब खूब खरी खोटी सुनाई। इंडियन गवर्नमेंट ने यंग हस्बैंड को डिफेंड करते हुए अपनी गलती को माना और 25 लाख रुपए की जो बात हुई थी उसको क-, मतलब 75 लाख रुपए की जो बात हुई थी उसको कम कर दिया। तो आप यहाँ देख रहे हैं treaty was revised 75 लाख रुपीस को 25 कर दिया गया, बोला गया 25 लाख, और बोला चुंबी वैली हम तीन साल में छोड़ देंगे, और चुंबी वैली को 1908 में छोड़ भी दिया गया। इस प्रकार से वो इलाका चला गया। और एंग्लो रशियन कन्वेंशन होता है 1907 में, कहां पे? लंदन में। उस कन्वेंशन में डिसीजन क्या होता है, देखिए डिसीजन ये लिया गया कि only China gained in the end out of the whole affairs because the Anglo Russian convention of 1907 provided that the two great powers would not negotiate with Tibet except through the meditation of the Chinese government. ठीक है, मतलब इनने क्या किया, इनने क्या किया, इसे कहते हैं आ बैल मुझे मार, और तुम तो चले गए, और हमारे बगल में किसको दे गए? चीन। ठीक है, हाँ चीन, ये चीन, चीन का प्रति, मतलब इनको देख लो तुम, तुमको उधर से नहीं तो इनको और इनको देख के, मतलब इन्होंने बोला हम में से ना तो रसिया ना तो इंग्लैंड, दोनों जाकर तिब्बत में कोई संधि करेगा इंडिपेंडेंट, और अगर कुछ होगा तो चाइना मेडिटेट करेगा। चाइना की मैडम जी राजदूत थी, मैडम जी ने बोला, वो चाइनीज फैन आता है ना, वो कोनिचिवा जापानी चाइनीज मिक्स फैन, मैडम जी ने ऐसे ऐसे किया, मैडम जी ने बोला तुम कौन हो भाई, who is Russia, who is England, this is the part of the China, ये हमारा उसके ऊपर सुजरेनिटी है, अब हमारी सोवरेनिटी है, अब ये हमारा पार्ट है, ये अखंड चाइना है। लो ड्रैगन आ गया, तिब्बत में बैठ गया, रशियंस <laughs> अब हमने कौन सी संधि कर ली। हाँ, इसे कहते हैं कि आप किसी नाग को बोलो कि आ यहां बैठ, और हम दोनों बैठे, किसी को डसना मत, वो नाग है बेटा, वो डसेगा, दोनों को डसेगा। यहां तो तुम नाग की जगह ड्रैगन ले आए थे, इसने मारा दो फूक, एक में गए रसिया साइड, एक में गए इंग्लैंड साइड, और चीन आ गया कहां पे, तिब्बत में। इस प्रकार से हो गई कहानी खत्म। शाम को मिलेंगे पांच बजे, जबरदस्त कराऊंगा anglo afghan war, खूनी सिलसिला आरंभ रहेगा। आज मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से अफग-, अफगानियों ने खूनी जलजला मचाया था और ब्रिटिश भागे भागे घूम रहे थे, जगह नहीं मिली तो सिंध को कब्जा कर लिया। लेकिन सिंध की कहानी तो पढ़ चुके हैं, अफगान की स्पेशल कहानी आज मिलेगी आपको शाम पांच बजे अगले एपिसोड में। मिलते हैं, इंतजार करेंगे और आपका इंतजार रहेगा शाम को पांच बजे सेम चैनल पे। और आप मुझसे जुड़ने के लिए टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। जो बच्चे नए हैं इसकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी, दीपक वन यूपीएससी। और सेशन को लाइक कर दो, शर्माओ मत, ठीक है? हाँ ठीक है, चलो thank you so much, bye bye.